लोटस हायर बिदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे डाइबिटीज के मरीज्यों के लिए फायदे मंदे खीरिय का सेवन कंट्र लेता है बिलेट सुगर लेवल तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब करने बेल आइकोन की घंटी बाज़ा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे आपको मैंने साथ ही वीडियो लाइक करें और फेमली और फ्रेंड में वीडियो से भी करें तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो गर्मी के मौसम में हमें ताजा खीरा खाने को मिलता है खीरे में 95% पानी मौझूद होता है इसका सेवन करने से डिहडेशन की समस्या से बचा जा सकता है डाबेटेज के रोगियों के लिए खीरे का सेवन फाइदेबन माना जाता है कीरे में anti-diabetic गुड पाये जाते हैं डाबेटेज में कीरे का सेवन करने से खुन में गिलोगुस की मातरा को कंटूर किया जा सकता है इसलिए जानते हैं डाबेटेज में खीरा खाने के फाइदे और सेवन का तरीका सबसे पहले आप जाने फाइदे WHY एंटियोक्सिदेंट से भरपूर होता है खेरा खेरा हिरा में गूलक जाते हैं अगर आप डायबेटिक रोगी है तो खेरी अपके लिए फाइदे मन हो सकता है Antioxidant Diabetes मरीजों को Free Riticals से भी होने वाले नुक्सान से बचाते हैं खीरी का सेवन करने से Oxidative Stress कम होता है इसका दूसरा फाइदा है Billet Sugar Level कम होता है खीरा, Fiber, Calcium, Magnesium, Phosphorus और Potassium का अच्छा सोर्स होता है Fiber का सेवन करने से खून में गुलूगुस की का इस्तर कंट्रोल रहता है खीरे का सेवन करने से मुटापा कम करने में भी मदद मिलती है क्यूंकि एक छोटी से खीरी में करीब 14-15 ग्राम कलूरीज होती है एक स्टेट में बताया गया है कि डापेटीज में खीरा खाने से बलड सुगर लेवल कंट्रोल रहता है खीरे का गलामिसिक इंडेक्स कम होता है खीरे का गलामिसिक इंडेक्स कम होता है कम गलामिसिगंडेस वाले foods का diabetes रोगियों के लिए फायदे मन्द होता है खीरे में मौजूद compound carbs को आसान सुगर के फार्म में तोड़ने से रोगते हैं और इस तरहें खाने के बाद blood glucose spikes को कंट्रोल करने में मदद करता है खीरा आपकी immunity को बढ़ाता है खीरे में बिटामिन A, बिटामिन C और बीटा करोटीन की पिर्चुन मात्रा पाई जाती है इसका सेवन करने से सरीर का रोग प्रत्रोदक चमता बढ़ती है diabetes होने पर मरीजों की immunity कमजोर हो जाती है वो जदी बिमारी पर चपेट में आ जाते हैं ऐसे में बिमारियों के जोखिन को कम करने के लिए खीरे का सेबल करना चाहिए diabetes में खीरा खाने का तरीका क्या है वो भी अब जान दीगा diabetes लोगी सामान लोग एक दिन में छोटे आ करके एक से दो खीरे खा सकते हैं खीरे को छिल के समेत भी सालात के फॉर्म में खा सकते हैं खाने का जूस पीना भी खीरे का जूस पीना भी फाइदे बंद होता है सूबे के बक्त खीरे का जूस पीने से बिलट सुगर लेवर कंट्रोल में रहता है खिर्य का रायता बना कर भी आप खा सकते हैं खिर्य का सूप बना कर भी पीना फाइदे मन्त होता है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कशा लगा कमेंट करके बताएं धन्यवाद